नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन tgt परीक्षा 2021 नागरिक शास्त्र यानी civics प्रैक्टिस सेट 71 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इससे पिछला यानी प्रैक्टिस सेट 70 तक वीडियो देखना है तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ हमारे चैनल पर जिसका नाम है UPTGT नागरिक शास्त्र, और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। तो आज जो प्रैक्टिस है अनुच्छेद से लिया गया है, तो नागरिक शास्त्र में अनुच्छेद से प्रैक्टिस कराएंगे आपको। क्वेश्चन नंबर देखिए 1 है, इसमें राज्य बनाने और समाप्त करने की शक्ति निहित है। किसमें निहित है ये पूछ रहा है, भारत के राष्ट्रपति में, प्रधानमंत्री में, संसद में या लोकसभा में। यानी कि राज्य बनाने और समाप्त करने की शक्ति किसमें निहित होती है, तो ये होती है संसद में। आंसर इसमें हो जाएगा सी, संसद में, यानी संविधान के अनुच्छेद 3 में। अनुच्छेद 3 में जो है नए राज्यों के निर्माण, क्षेत्रों, सीमाओं, नाम में परिवर्तन के अधिकार, ये सब किसमें निहित है, भारतीय संसद में निहित है। तो राज्य बनाने और समाप्त करने की शक्ति किसमें निहित है, संसद। अगर अनुच्छेद पूछे किस अनुच्छेद में इसका उल्लेख है, तो अनुच्छेद 3 में। क्वेश्चन नंबर 2 है, भारत राज्यों का संघ है, यह किस अनुच्छेद के अंतर्गत घोषित है? अनुच्छेद 1, 2 या 3 या 4। तो भारत राज्यों का संघ है, ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत घोषित है, तो ये है अनुच्छेद 1 के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 3 है, भारत का संविधान भारत को निम्नलिखित में से क्या घोषित करता है? यानी भारत का संविधान जो है भारत को निम्नलिखित में से क्या घोषित करता है? दिया एक स्वैच्छिक संघ या एक परिसंघ या राज्यों का एक यूनियन या समूह या एक संघ। इसमें आंसर हो जाएगा सी, राज्यों का एक यूनियन या समूह। क्वेश्चन नंबर 4 है, सर्वोच्च न्यायालय को संविधान के किस अनुच्छेद समूह से न्यायिक पुनर् न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त होती है?
तो कौन सा अनुच्छेद है? देखिए अनुच्छेद दिया है बारह या तीन सौ इक्यावन या तीन सौ छप्पन, या दिया है बारह एक सौ इक्यावन एक सौ छप्पन, या तेरह दो सौ इक्यावन तथा दो सौ चौवन, या इक्कीस चौबीस या पच्चीस। तो इसमें आंसर हो जाएगा सी, न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति प्राप्त होती है अनुच्छेद तेरह दो सौ इक्यावन तथा दो सौ चौवन। सी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर पाँच है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को कहा गया है। भारत को क्या कहा गया कहा गया है? राज्यों का संघ, प्रांतों का संघ, भारतीय संघ या भारत का संघ। इसमें आंसर हो जाएगा ए, राज्यों का संघ। यानी कि भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को कहा गया है, क्या कहा गया है? राज्यों का संघ। क्वेश्चन नंबर छह है, भारतीय संविधान में अनुच्छेदों की संख्या है। कितने अनुच्छेदों की संख्या है? चार सौ पैंतालीस, तीन सौ बानवे, पाँच सौ छियालीस या तीन सौ पंचानवे। इसमें आंसर हो जाएगा डी, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है। क्वेश्चन नंबर सात है, भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद संसद को नागरिकता के अधिकार को नियमित करने की शक्ति प्रदान करता है वह है आठ, नौ, दस, ग्यारह। कौन सा अनुच्छेद है? तो वो है अनुच्छेद ग्यारह। अनुच्छेद ग्यारह में जो है संसद को नागरिकता के अधिकार को नियमित करने की शक्ति प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य को परिभाषित किया गया है? राज्य को परिभाषित किया गया है, कौन सा अनुच्छेद है? तैंतीस, पैंतीस, बारह या चौंतीस। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, अनुच्छेद बारह में। यानी भारत के संविधान के अनुच्छेद बारह में जो है राज्य को परिभाषित किया गया है। क्वेश्चन नंबर नौ है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद एक भारत का वर्णन इस तरह करता है। किस तरह करता है? अर्ध संघीय राज्य के रूप में या संघीय राज्य के रूप में या एकीकृत राज्य के रूप में या राज्यों का संघ के रूप में। तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, राज्यों का संघ। क्वेश्चन नंबर दस है, न्यायिक पुनर्वलोकन की शक्ति संविधान के अंतर्गत किस अनुच्छेद में दी गई है? दिया अनुच्छेद तेरह, चौदह, उन्नीस या इक्कीस। इसमें आंसर हो जाएगा ए, अनुच्छेद तेरह में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदत्त किया गया है, वे हैं। तो ये कौन पांच अनुच्छेद है जो समानता के अधिकार को प्रदत्त करते हैं? देखिए दिया अनुच्छेद सोलह से बीस, चौदह से अठारह, पंद्रह से उन्नीस, तेरह से सत्रह। इसमें आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद चौदह से अठारह। क्वेश्चन नंबर बारह है, भारतीय संविधान के निम्नांकित अनुच्छेदों में से कौन संसद तथा राज्य व्यवस्थापिकाओं की विधान सत्ता पर नियंत्रण लगाता है? कौन नियंत्रण लगाता है? अनुच्छेद तेरह या दो सौ पैंतालीस या दो सौ छियालीस या उपयुक्त सभी। तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, अनुच्छेद तेरह। तो संसद तथा राज्य व्यवस्थापिकाओं के विधान पर सत्ता का नियंत्रण लगाता है कौन? अनुच्छेद तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस में निम्नलिखित में से कौन सी एक स्वतंत्रता का प्रदत्त नहीं है? स्वतंत्रता का प्रदत्त नहीं है, ये पूछ रहा है इसमें। ऑप्शन देखिए दिया है, सभा की स्वतंत्रता, भ्रमण की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता या निवास तथा बस जाने की स्वतंत्रता। इसमें आंसर हो जाएगा सी, धर्म की स्वतंत्रता। धर्म की स्वतंत्रता जो है अनुच्छेद में प्रदत्त नहीं की गई, अनुच्छेद उन्नीस में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन सा भारतीय संविधान का अनुच्छेद सार्वजनिक सेवाओं में अवसर की समानता प्रदान करता है? अवसर की समानता प्रदान करता है। दिया है अनुच्छेद चौदह, पंद्रह, सोलह या सत्रह। इसमें आंसर हो जाएगा सी, अनुच्छेद सोलह में। सोलह में जो है अवसर की समानता प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद पंद्रह की धारा चार पिछड़े वर्ग के आरक्षण के लिए किसको विशेषाधिकार देती है? दिया है व्यक्ति को या केंद्र को या सामाजिक समूह को या राज्यों को। इसमें आंसर हो जाएगा केंद्र। राज्यों को भी देती है। देखिए इसमें बी डी भी आंसर हो जाएगा, यानी डी और बी और डी दोनों इसमें सही है, केंद्र और राज्यों को। क्वेश्चन नंबर सोलह है, कौन से अनुच्छेद के तहत भारतीय नागरिकों को छह स्वतंत्रताएं दी गई हैं? किस अनुच्छेद के अंतर्गत? अनुच्छेद अठारह, उन्नीस, बीस या इक्कीस। इसमें आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद एक उन्नीस में। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता का अंत किया गया? अनुच्छेद पंद्रह या सोलह या सत्रह या अठारह। तो अस्पृश्यता का अंत ये है अनुच्छेद सत्रह में। सी आंसर होगा सत्रह का, अनुच्छेद सत्रह।
क्वेश्चन नंबर 18 है, भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों द्वारा प्रदत्त प्रदान किए गए? भारतीय संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार किन अनुच्छेदों द्वारा प्रदत्त या किन अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किए गए? दिया है अनुच्छेद 16 से 20, 23 से 24 या 25 से 28 या 29 से 30। शोषण के विरुद्ध अधिकार, इसमें आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 23 से 24 के बीच, बी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 19 है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 17 समाप्त करता है अस्पृश्यता, खिताब, प्रेस की स्वतंत्रता या दासता। इसमें आंसर हो जाएगा ए, अस्पृश्यता। क्वेश्चन नंबर 20 है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यक वर्ग के हितों के संरक्षण से संबंधित है? तो कौन सा अनुच्छेद है? 17, 29, 30 या 31। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद 29 में अल्पसंख्यक वर्ग के हितों के संरक्षण से संबंधित अनुच्छेद 29। क्वेश्चन नंबर 21 है, अल्पसंख्यक शब्द का प्रयोग भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में किया गया है? ये किया गया 29 और 30 में। आंसर इसमें सी हो जाएगा, 29 और 30 में। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुच्छेद संवैधानिक उपचारों का अधिकार प्रदान करता है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार प्रदान करता है, कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 29 या 30 या 31 या 32। इसमें आंसर हो जाएगा डी, अनुच्छेद 32 में। क्वेश्चन नंबर 23 है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 में कितने प्रकार के रीटें हैं? रीटें कितने प्रकार की हैं? रीट 4, 5, 6 या 7। तो इसमें रीटें कितनी है? 5 रीटें हैं। अब 5 रीटें कौन कौन है? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध लेख, अधिकार परीक्षा और उत्प्रेषण। ये 5 जो है रीटें हैं। अनुच्छेद 32 में इसका उल्लेख भी किया गया है। क्वेश्चन नंबर 24 है, हमारे संविधान के किस अनुच्छेद में पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन उपबंधित है? पर्यावरण का संरक्षण और संवर्धन, संवर्धन उपबंधित है, ये दोनों पूछ रहा है इसमें। अनुच्छेद 48, 48 क, 47 या 47 क। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 48 क में, बी सही है इसमें, अनुच्छेद 48 क में।
क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत पंचायतों के गठन का प्रावधान है? संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत पंचायतों के गठन का प्रावधान है? अनुच्छेद उनतालीस, चालीस, इकतालीस या बयालीस? इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा बी, अनुच्छेद 40 में। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।